हे नमस्कार प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सभी। उम्मीद करती हूँ कि बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हो कि हमने चला रखी है 2000 क्वेश्चंस की सीरीज़ और उसी से संबंधित है हमारा ये वीडियो। तो चलो दोस्तों हम इसको स्टार्ट करते हैं जल्दी से। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है इसका, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पहली सैद्धांतिक आलोचनात्मक पुस्तक कौन सी है? आपको बताना है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की पहली सैद्धांतिक आलोचनात्मक पुस्तक है वो कौन सी है? रस मीमांसा है, काव्य में रहस्यवाद है, गोस्वामी तुलसीदास है या फिर भ्रमर गीत सार है। तो बताइए दोस्तों इसका सही उत्तर क्या है? तो दोस्तों काव्य में रहस्यवाद है इनकी पहली सैद्धांतिक आलोचनात्मक पुस्तक, ठीक है, आप याद रखिएगा इसको। दूसरा क्वेश्चन है, बिहारी के काव्य सौंदर्य का सम्यक विवेचन करने वाली पहली आलोचनात्मक पुस्तक कौन सी है? दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है कि बिहारी के काव्य सौंदर्य का सम्यक विवेचन करने वाली पहली आलोचनात्मक पुस्तक कौन सी है, ठीक है। बिहारी है, कविवर बिहारी और उनका युग है, बिहारी की बागविभूति है या फिर मुक्तक काव्य परंपरा और बिहारी है। बताइए दोस्तों इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है बिहारी की बागविभूति, ठीक है दोस्तों, आप याद रखिएगा। सैद्धांतिक आलोचना के क्षेत्र में सबसे महत्वपूर्ण योगदान किसका रहा है? आपको बताना है कि सैद्धांतिक आलोचना के क्षेत्र में सबसे महत्वपूर्ण योगदान किसका रहा है, ठीक है दोस्तों। रामचंद्र शुक्ल जी का रहा है, नंद दुलारे वाजपेयी जी का रहा है, श्याम सुंदर दास का रहा है या फिर बाबू गुलाब राय का रहा है। बताइए दोस्तों इसका सही उत्तर क्या है? तो मुझे पूरा भरोसा है कि आप सब कह रहे होंगे कि इसका उत्तर मैडम रामचंद्र शुक्ल जी है, ठीक है दोस्तों, सही है आपका उत्तर, बिल्कुल सही बता रहे हो आप। पदम सिंह शर्मा ने किस आलोचना का सूत्रपात किया? दोस्तों आपको बताना है कि पदम सिंह शर्मा थे, इन्होंने कैसी आलोचना का सूत्रपात किया था, ठीक है, व्याख्यात्मक, सैद्धांतिक, तुलनात्मक या फिर समीक्षात्मक। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है तुलनात्मक। आधुनिक हिंदी आलोचना के बीज शब्द किसकी पुस्तक है? आपको बताना है कि आधुनिक हिंदी आलोचना के बीज शब्द ये पुस्तक किसकी है, ठीक है। नामवर सिंह की है, रामविलास शर्मा की है, बच्चन सिंह की है या फिर है शिव प्रसाद शर्मा की। तो बताइए दोस्तों इसका सही उत्तर क्या है? तो ये जो पुस्तक है आधुनिक हिंदी आलोचना के बीज शब्द, ये है बच्चन सिंह की, आप इसे याद रखिएगा, ठीक है दोस्तों। इन पुस्तकों में से कौन सी लक्ष्मीकांत वर्मा की है? आपको बताना है कि ये जो चार पुस्तक है इनमें से कौन सी पुस्तक है जो लक्ष्मीकांत वर्मा जी की है, ठीक है दोस्तों। नई कविता के प्रतिमान है, नई कविता स्वरूप एवं समस्याएं हैं, कविता के प्रतिमान है या फिर नई कविता सीमाएं और संभावनाएं हैं। तो दोस्तों नई कविता के प्रतिमान है, ये इनकी पुस्तक है, ठीक है, लक्ष्मीकांत वर्मा जी की, आप याद रखिएगा।
अनुसंधान परक आलोचना का विकास किस पत्रिका के प्रकाशन से हुआ? दोस्तों आपको बताना है कि अनुसंधान परक आलोचना का विकास कौन सी पत्रिका के प्रकाशन से हुआ, ठीक है। तो आलोचना पत्रिका के प्रकाशन से हुआ, आलो समालोचक पत्रिका के प्रकाशन से हुआ, या फिर नागरी प्रचारिणी पत्रिका के प्रकाशन से हुआ, या फिर दोस्तों आनंद कादम्बनी पत्रिका के प्रकाशन से हुआ। बताइए इसका सही उत्तर क्या है। तो दोस्तों अनुसंधान परक आलोचना है, इसका विकास हुआ नागरी प्रचारिणी पत्रिका के प्रकाशन से, ठीक है, आप याद रखिएगा इसको। और दोस्तों आजकल आप मुझे कमेंट करके बताते नहीं हो कि मैडम मेरे इतने सही है इतने गलत है, आप बताया करो, उससे मुझे पता चलता है कि आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है। और जितने भी लोगों के कमेंट आते हैं कि मेरे अठारह सही है, मेरे उन्नीस सही है, किसी किसी के तो बीस सही है, मुझे बहुत अच्छा लगता है देख के कि आप इतने अच्छे से सही कर रहे हो, मतलब बहुत आगे जाओगे एक दिन। मुझे पूरा भरोसा है कि देखिए, मतलब मैं आपको एक बात बताती हूँ, मेरे चैनल पर बहुत कम लोग जुड़े हैं, कोई ज़्यादा लोग नहीं जुड़े हैं, लेकिन जितने भी लोग जुड़े हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। मतलब इतने अच्छे से पढ़ाई करते हैं, इतने अच्छे से बात करते हैं, बहुत इज्जत मान सम्मान, मतलब एक भी गंदा कमेंट नहीं आता मेरे चैनल पर। मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। आप ऐसे ही पढ़ते रहो, मुझे ज़्यादा लोगों की ज़रूरत नहीं है, कम लोग कम लोग सही है, लेकिन कम लोग अच्छे होने चाहिए। और आप लोग सच में बहुत ज़्यादा अच्छे हो, सभी के सब, सभी बहुत अच्छे कमेंट करते हो, फालतू कमेंट कोई नहीं करता। ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी। मतलब मैं कम लोगों में बहुत संतुष्ट हूँ, बहुत ज़्यादा खुश हूँ, क्योंकि आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो और बहुत ही अच्छे हो, अच्छी भाषा में मेरे से बात करते हो, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और दोस्तों बस मैं यही चाहती हूँ कि आप लोग बहुत ज़्यादा अच्छे से पढ़ाई करो और मैं भी आपकी बहुत ज़्यादा मदद मदद करूँ, ताकि आपका जब सिलेक्शन हो तब आप मुझे बोलो तो मैं खूब खुशियाँ मनाऊँ, मिठाई बांटूँ, पार्टी करूँ, सब कुछ करूँ फिर तो मैं। चलो दोस्तों तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। इसमें कौन सा क्वेश्चन देखना था, हाँ ये रहा। काव्य में अभिव्यंजनावाद पुस्तक किसने लिखी है? दोस्तों आपको बताना है कि काव्य में अभिव्यंजनावाद पुस्तक किसने लिखी है। लक्ष्मी नारायण सुधांशु ने लिखी है, डॉक्टर नगेंद्र ने लिखी है, रामचंद्र शुक्ल ने लिखी है, या फिर श्याम सुंदर दास ने लिखी है। बताइए दोस्तों क्या है इसका सही उत्तर। तो इसका जो सही उत्तर है वो है लक्ष्मी नारायण सुधांशु, ठीक है दोस्तों, आप याद रखिएगा। लोक जागरण और हिंदी साहित्य आलोचनात्मक ग्रंथ किसका है? आपको बताना है कि लोक जागरण और हिंदी साहित्य आलोचनात्मक ग्रंथ है ये किसका है। रामचंद्र शुक्ल जी का है, रामविलास शर्मा का है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है, श्याम सुंदर दास का है। बताइए दोस्तों किसका है। तो इसमें जो हमारा सही उत्तर है वो है रामविलास शर्मा।
छायावाद पर पंत जी द्वारा लिखी गई आलोचनात्मक पुस्तक कौन सी है? देखिए दोस्तों, छायावाद पर पंत जी ने आलोचनात्मक पुस्तक लिखी है, वो कौन सी पुस्तक है, उसका नाम क्या है? ठीक है, छायावाद का पतन, पंत और पल्लव, छायावाद पुनर्मूल्यांकन या फिर छायावाद। तो दोस्तों पंत जी ने जो पुस्तक लिखी है छायावाद के ऊपर आलोचनात्मक पुस्तक, उसका नाम है छायावाद पुनर्मूल्यांकन। ठीक है दोस्तों, आप इसको याद रखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन छायावाद के संदर्भ में भी महत्वपूर्ण है। ठीक है, छायावाद पुनर्मूल्यांकन पुस्तक लिखी है पंत जी ने और छायावाद के ऊपर लिखी है, आलोचनात्मक पुस्तक है ये। ठीक है दोस्तों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इन आलोचनात्मक कृतियों में रामविलास शर्मा की कृति कौन सी है? दोस्तों आपको बताना है कि ये जो आलोचनात्मक कृति है इनमें से रामविलास शर्मा जी की कृति कौन सी है। ठीक है दोस्तों, भाषा और समाज है, भाषा और संवेदना है, भाषा और रहस्य है, शब्द और स्मृति है। बताइए दोस्तों इसका सही उत्तर क्या है? तो यहाँ पर जो हमारा सही उत्तर है वो है भाषा और समाज। ठीक है दोस्तों, ये रामविलास शर्मा की कृति है। मिश्र बंधुओं की किस कृति ने तुलनात्मक आलोचना को आगे बढ़ाया? दोस्तों आपको बताना है कि मिश्र बंधुओं की कौन सी कृति है जिसने तुलनात्मक आलोचना को आगे बढ़ाया। ठीक है, मिश्र बंधु विनोद ने, हिंदी नवरत्न ने, नेत्रिन्मूलन ने या उदयन ने। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो सही उत्तर है वो है हिंदी नवरत्न। इनमें से शोधपरक आलोचना का उन्नायक कौन है? आपको बताना है कि इनमें से शोधपरक आलोचना का उन्नायक कौन है। श्याम सुंदर दास है, पदम सिंह शर्मा है, मिश्र बंधु है, सरदार कवि है। बताइए दोस्तों इसका सही उत्तर है वो क्या है? तो यहाँ पे जो हमारा सही उत्तर है वो है श्याम सुंदर दास। इनमें से आलोचनात्मक ग्रंथ कौन सा है? आपको बताना है कि ये जो ग्रंथ है इनमें से आलोचनात्मक ग्रंथ कौन सा है। तो फिलहाल है, सदाचार का ताबीज है या शिवरों के सेतु है या फिर है निबंध नवनीत। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है फिलहाल। इनमें से कौन सी कृति निबंध की श्रेणी में रखी जाती है? दोस्तों आपको बताना है कि इनमें से कौन सी कृति है जो कि निबंध की श्रेणी में रखी जाती है। लिखी कागद कोरे, सपनों के चित्र, संवाद तुमसे सखी, इतिहास हंता। बताइए दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है लिखी कागद कोरे। साहित्य जनसमूह के हृदय का विकास है, यह कथन किस निबंधकार का है? दोस्तों बहुत ही शानदार कथन है और ये कौन से निबंधकार का है आपको ये बताना है। तो इसका उत्तर है बालकृष्ण भट्ट जी। ये बाल ये बालकृष्ण भट्ट जी ने कहा है कि साहित्य जनसमूह के हृदय का विकास है। ठीक है दोस्तों, क्रोचे के अभिव्यंजनावाद को किस आलोचक ने भारतीय वक्रोक्तिवाद का विलायती उत्थान माना है? देखिए दोस्तों, क्रोचे का जो अभिव्यंजनावाद है उसको किस आलोचक ने भारतीय वक्रोक्तिवाद का विलायती उत्थान माना है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने, नामवर सिंह ने, रामचंद्र शुक्ल ने या फिर विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने? बताइए इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है रामचंद्र शुक्ल जी।
कृष्ण बिहारी मिश्र ने अपनी पुस्तक देव और बिहारी में आलोचना की कौन सी पद्धति अपनाई है? देखिए दोस्तों, कृष्ण बिहारी मिश्र है, इसने अपनी पुस्तक है देव और बिहारी, उसमें आलोचना की कौन सी पद्धति अपनाई है आपको ये बताना है। अनुसंधान परक, शोध परक, तुलनात्मक या परिचयात्मक। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है तुलनात्मक। मनोविश्लेषणवादी समीक्षा के क्षेत्र में किस आलोचक का नाम सम्मिलित है? आपको बताना है कि मनोविश्लेषणवादी समीक्षा के क्षेत्र में कौन सा आलोचक है जिसका नाम यहाँ पे सम्मिलित है। ठीक है दोस्तों, अज्ञेय है, इलाचंद्र जोशी है, देवराज उपाध्याय है या फिर विजयदेव नारायण साई है। तो दोस्तों बताइए इसका सही उत्तर क्या है? तो यहाँ पे जो हमारा सही उत्तर है वो है विजयदेव नारायण साई। अब ये है हमारा बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन इस पार्ट का, इसको देख लेते हैं दोस्तों। सुधा में इलाचंद्र जोशी का संस्मरण किस शीर्षक से प्रकाशित हुआ? दोस्तों आपको बताना है कि सुधा पत्रिका में इलाचंद्र जोशी जी का जो संस्मरण प्रकाशित हुआ था वो किस नाम से प्रकाशित हुआ, आपको ये बताना है। ठीक है, तो कुछ संस्मरण के नाम से हुआ, मेरे प्राथमिक जीवन की स्मृतियों के नाम से हुआ, स्मृति लेखा के नाम से हुआ या फिर बेदिन बेलोक के नाम से हुआ, बताइए दोस्तों। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है मेरे प्राथमिक जीवन की स्मृतियाँ। ठीक है, तो चलो दोस्तों हमारा ये पार्ट हो रहा है यहाँ पे ख़त्म। हम मिलेंगे इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय। आप अच्छे से पढ़ाई करते रहो। अगर आपने पिछले वीडियो नहीं देखे हैं, आपसे कोई वीडियो छूट गया है तो आप उनको जाके देख लो। और आपकी सुविधा के लिए मैंने प्लेलिस्ट बना दी है ताकि आपको आसानी हो जाए ढूंढने के लिए वीडियो को, क्योंकि बहुत सारे वीडियोज़ हो जाते हैं तो हमें मतलब काफ़ी दिक्कत होती है, तो इसलिए मैंने प्लेलिस्ट बना दी है अलग अलग, तो आप वहाँ से देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, चलो बाय बाय।